hlw frnds, hastmaithun या masterbation क्या ये करना सही है या गलत है, या हस्तमैथुन का क्या इलाज है या नहीं इलाज है, या ये करने से हमारे शरीर पर, हमारे सेक्सुअल लाइफ पर क्या इफेक्ट पड़ता है। तो यही सब आज बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं, क्योंकि इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा झूठ या सच, ये जो मिथ होते हैं काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो में फैला हुआ है। काफ़ी ऐसे वीडियोज़ हैं जो बताते हैं कि ये गलत है, काफ़ी ज़्यादा वीडियो हैं जो बताते हैं ये सही है। तो यही सब ये चीज़ हम ख़त्म करने वाले हैं कि क्या ये सब करना सही है, क्या ये करने से हमारे लाइफ में, सेक्सुअल लाइफ में, हमारे बॉडी पर, हमारे फिजिकल पर, हमारे मेंटली पर क्या इसका कोई इफेक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता है। तो आज के इस टॉपिक पे हम यही सब बात करने वाले हैं। सो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो हस्तमैथुन क्या ये बीमारी है या नहीं है? तो देखिए, हस्तमैथुन सबसे पहला चीज़ तो ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक हैबिट है, यानी एक लाइफ स्टाइल का एक आपका आदत है जो आप रेगुलर बेसिस पे या गैप के बेसिस पे आप करते हैं। पर इसका इलाज क्या है? तो देखिए, सबसे पहला ये चीज़ समझना है कि इलाज किसका होता है। तो इलाज किसी बीमारी का होता है जिस चीज़ को ख़त्म किया जा सकता है। पर ये जो हस्तमैथुन है यानी masterbation है, ये एक हैबिट है, यानी एक आपके लाइफ स्टाइल का एक पार्ट है जो कि आप इसको करते हैं अपने डिप्रेशन को ख़त्म करने के लिए, अपनी इमोशनली को ख़त्म करने के लिए, जो कि एक बहुत सारे बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं या काफ़ी सारे पर्सन हैं या लेडीज़ हैं या गर्ल्स हैं जो कि मास्टरबेट करती हैं ताकि किसी भी चीज़ पे वो फोकस कर सके, अपने डिप्रेशन को कम कर सके, अपने हेडेक को कम कर सके। तो ये चीज़ नहीं सोचना है कि हस्तमैथुन करने से आपके सेक्सुअल लाइफ पे कोई इफेक्ट पड़ेगा, आपके फिजिकली पर कोई इफेक्ट पड़ेगा, आपके मेंटली पर कोई इफेक्ट पड़ेगा। तो इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। इफेक्ट कब पड़ता है? जब आप ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा हद तक करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम जब आप करने लगते हैं, तब आपके कुछ हद तक आपके हेल्थ पे इफेक्ट पड़ता है, आपके मेंटली पर इफेक्ट पड़ता है और कहीं ना कहीं आपके सेक्सुअल लाइफ पर भी इफेक्ट पड़ता है। पर ये पड़ता कब है? जब आप डाइट अच्छा नहीं लेते हैं, आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पानी नहीं पीते हैं या प्रोटीन डाइट आप ज़्यादा एक्सट्रीम इंटेक नहीं कर पाते हैं, उस टाइम पे ये आपको इफ़ेक्ट करता है। लेकिन अगर आप अच्छी डाइट लेते हैं, एक अच्छा एक्सरसाइज करते हैं एक रेगुलर बेसिस पे, उसके बाद भी अगर आप मास्टरबेट करते हैं तो इतना आपको इफेक्ट नहीं करता है। पर मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपको इस चीज़ का हैबिट है, masterbation का हैबिट है, हस्तमैथुन का हैबिट है, तो प्लीज़ इस चीज़ को छोड़ें, क्योंकि डिप्रेशन है ठीक है, इमोशनली आप काफ़ी हद तक कम है तो वो भी ठीक है, लेकिन इस चीज़ को करना एक कहीं ना कहीं हद तक काफ़ी गलत माना जाता है, जो कि आपको लगता होगा कि अगर मैं करता हूँ तो काफ़ी ज़्यादा मुझे पछतावा होता है, मैं अपने फोकस पर अच्छे तरह से एम पर या आपका, आपका जो लक्ष्य है उस चीज़ पर आप फोकस नहीं कर पाते हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को छोड़ें, इस हैबिट को जो भी है, जो हैबिट आपका बन जाता है, जो उस कंडीशन में आप चले जाते हैं कि अब मुझे आ, कोई पोर्न मूवी देखना है या पोर्नोग्राफी देखना है, तो उस चीज़ से, उस कंडीशन से आपको ज़रूर बचना है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया कि masterbation कोई बीमारी नहीं है, ये एक हैबिट है जिसको हम खुद बदल सकते हैं, इसका कोई दवाई नहीं आता है और इस चीज़ का आपके बॉडी पर इफेक्ट ज़्यादा नहीं पड़ता है। पड़ता कब है? जब आप हेल्दी डाइट नहीं लेते हैं, प्रोटीन डाइट नहीं लेते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तब कुछ हद तक इसका इफेक्ट पड़ता है। तो I hope ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी होगा और आप हस्तमैथुन के बारे में, masterbation के बारे में काफ़ी हद तक समझ गए होंगे कि एक्चुअली ये है क्या। तो इस वीडियो को बहुत लोगों तक शेयर करें, हर एक स्टूडेंट के पास शेयर करें, अपने ग्रुप में शेयर करें, ताकि ये वीडियो को देख के जितने भी बच्चे हैं वो काफ़ी हद तक शांत हो सके, समझ सके कि एक्चुअली ये होता क्या है। Thank you.